Hello friends, welcome back. I hope all are doing well. So I am Neha Sethi, welcome to share market with Neha Sethi. हम बात करेंगे आज yes bank share के बारे में। करंट प्राइस है yes bank का 19.85 और लास्ट सेशन में दिया है 10.99% का positive return. So good news is this कि ट्वेंटी रुपीज़ को ब्रेक कर दिया। मैंने आपको जब ये नाइन टेन रुपीज़ पे ट्रेड होता था उस टाइम पे बाय करने का सजेशन दिया था और आज इस शेयर का प्राइस ऑलमोस्ट डबल है उस रेट से, तो ट्वेंटी रुपीज़ को ब्रेक कर दिया है। फ्राइडे को बनाया है ट्वेंटी पॉइंट फाइव जीरो का हाई, क्लोजिंग दी है नाइनटीन पॉइंट एट फाइव में, पर हाई तो बहुत ही अच्छा बनाया है। ट्वेंटी रुपीज़ ब्रेक हो चुका है फ्रेंड्स। सो करना क्या है, क्या टारगेट्स होंगे नेक्स्ट एंड आपको इसमें इन्वेस्टमेंट क्यों करनी चाहिए, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चैनल को क्या फर्स्ट टाइम विजिट तो प्लीज़ कर लीजिए सब्सक्राइब। फ्रेंड्स अगर आपने दो साल पहले इसमें इन्वेस्टमेंट की होती तो आप एक बहुत अच्छे प्रॉफिट में होते। सबको पता है ये शेयर नीचे आ गया था yes bank में जो भी हुआ सबको पता है, लेकिन जिन्होंने इसके जब ये बहुत कम पे चला गया था उस रेट पे बाय किया है वो एक बहुत अच्छे रिटर्न में होंगे, because हर एक शेयर आपको एक अपॉर्चुनिटी देता है, तो वहाँ एक अपॉर्चुनिटी थी। सो फ्रेंड्स आपको वॉल्यूम बताऊंगी। फ्राइडे को इसका वॉल्यूम था 145 करोड़ का। वॉल्यूम के मामले में ये शेयर हमेशा टॉप पे रहता है। सो बहुत अच्छा वॉल्यूम था फ्राइडे को। अब गुड न्यूज़ क्या है? गुड न्यूज़ ये है कि yes bank को दो लेटर्स मिली है आरबीआई की तरफ से, उसमें ये उस डील को आगे बढ़ाएंगे for the fund raising and RBI की इसमें मंजूरी मिल चुकी है। सो फ्रेंड्स इनके जो भी पैसे अटके थे आपको पता है वो सब वापस आ सकते हैं। एक और पॉजिटिव न्यूज़ ये है कि Reliance Infra sells Reliance Centre to Yes Bank for rupees twelve hundred crore. तो ये पैसा भी yes bank में ही आएगा, तो yes bank का प्राइस बढ़ने ही वाला है। ट्वेंटी परसेंट का बैंड है सेबी की तरफ से for the upper and the lower circuit. Turnover है टू फिफ्टी थ्री करोड़ का, मार्केट कैप है four nine three six one crore का। तो बहुत इन्वेस्टर्स इसमें अपना पैसा लगा रखा है। फंडामेंटल्स की बात करते हैं, ईपीएस is positive 0.44, PE 44 में मिल रहा है आपको, ROE is also positive 3.19। Private sector का बैंक है, सबको पता है। अब अब जानते हैं कि कंपनी कैसी है, प्रॉफिट मेकिंग है या लॉस मेकिंग है। तो फ्रेंड्स प्रॉफिट मेकिंग कंपनी है। सितंबर में आया है 152 करोड़ का प्रॉफिट, जो कि जून में था 310 करोड़ का प्रॉफिट। हाँ कम हुआ है प्रॉफिट, बट फिर भी शेयर प्राइस में जंप देखने को मिलेगा because this is a profit making bank. Promoters नहीं है, ये आपको पता है। नेक्स्ट टारगेट आप लेके चलिए ट्वेंटी टू रुपीज़ का आराम से चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ट्वेंटी टू रुपीज़ तो फ्रेंड्स आराम से चला जाएगा। ट्वेंटी रुपीज़ को ब्रेक कर चुका है। मैंने नाइन रुपीज़ पे बाय करने को सजेशन दिया था, तो बहुत अच्छे रिटर्न में होंगे अगर आप बने होंगे तो बने रह सकते हैं इस शेयर में। ये शेयर एक अच्छा रिटर्न जरूर देगा आगे नेक्स्ट वन और टू ईयर के अंदर अंदर। So I hope Yes Bank से रिलेटेड जो दो गुड न्यूज़ थी मैंने आपको दे दी है। Twenty rupees, twenty two rupees का नेक्स्ट टारगेट लेके चलेंगे आराम से। फंड रेज के लिए भी आरबीआई ने मंजूरी दे दी है अपनी। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो।
This video is again only for educational purpose. अपनी हार्ड एंड मनी को कहीं पे भी लगाने से पहले खुद से रिसर्च हमेशा करिए, कभी कोई डाउट में नहीं रहेंगे। एंड फ्रेंड्स, पेनी स्टॉक्स में हमेशा कम इन्वेस्टमेंट करना है। So thank you so much.